hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले नए साल की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, क्योंकि दो तीन दिन मैंने वीडियो नहीं बनाया था, तो आज ही नए साल में आज का मेरा ये पहला वीडियो है। तो नए साल की आपको सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। नया साल आप सभी के लिए बहुत ही मंगलमय हो। तो फ्रेंड्स, आज हम एक, एक क्लच बनाएंगे, तो वीडियो आप पूरा देखिएगा। और दो मैंने बनाए हैं, एक देखो ये भी बनाया है और जो है ना मैंने एक सूट बनाया था, नाइट सूट बनाया था, उसमें से ये कपड़ा बचा था। तो इसमें मैं रबड़ शीट का यूज़ करूँगी और ये पूरा नाप इसको आपको बताऊँगी। तो बिल्कुल सिंगल तरीके से, सिंग, सिंपल तरीके से ही हम इसको बनाएंगे। ये देखिए ऐसे फोल्ड करते हुए और आ, ये देखिए ऐसे बनेगा ये। तो सिंगल एक पीस हमने एक पीस ही लेना है, जिसका ग्यारह इंच इसकी लंबाई है और चौड़ाई में जो है दस इंच है। ये देखिए ऐसे आएगा इसकी शेप। तो यहाँ से मैंने रखा है चार इंच, साढ़े चार इंच, साढ़े चार इंच पे एक निशान लगाया है और यहाँ से ही हमने ये देखिए इसको फोल्ड करना है। और जितना अब ऊपर से बचा है वो हमारा ऊपर से फ्लैप आ जाएगा। ये देखिए ऐसे फोल्ड करने के लिए यहाँ पे भी हम निशान लगा लेंगे, क्योंकि हमने यहाँ से हल्की सी ऊपर वाली साइड पे जो ये फ्लैप आएगा ना हमारा, इसको हमने गोलाई देनी है यहाँ से। तो ऐसे फोल्ड करते हुए हमने इसको गोलाई देनी है। और एक जो दूसरा मैंने एक पर्स बनाया है ना, जिसमें मैंने मिरर वाली लेस लगाई है, जो मैंने आपको दिखाया था अभी, उसका cutting और stitching भी आप देखना चाहते हो तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो ये देखिए ऐसे आएगा ये, बिल्कुल सिंपल तरीके से इसको स्टिच करेंगे। तो ये मैं ना डबल कपड़ा लगा रही हूँ इसको, आप चाहो तो अंदर वाली साइड पे और दूसरा कपड़ा भी लगा सकते हो, लेकिन मैं सेम ही लगाऊंगी। ये देखिए ऐसे बराबर रखते हुए, और पहले मैं पिन से अटैच कर लूँगी। और फ्रेंड्स आपको ये भी मैं बता दूँ कि ये जो velvet fabric है, वेलवेट, इस पे जो है चौदह नंबर की सुई चलती है, लेकिन अगर हम रबड़ शीट या फोम डालते हैं ना तो सोलह नंबर की भी आसानी से चल जाएगी। तो अभी मैंने सोलह नंबर की ही सुई से मैं इसको स्टिच कर रही हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं आ रही है। ये देखिए थोड़ा सा मैं नीचे से ओपन रखूँगी ना और बाकी सारा स्टिच कर दूँगी। ये देखो नीचे मैंने निशान लगाए हैं ना, हल्का सा हमने इसको ओपन रखना है ताकि इसको हम इजीली उल्टा सकें। तो एक पीस सिर्फ हमने सिंगल पीस इसका रेडी करना है और सिंगल पीस से ही हमारा ये क्लच जो है बनेगा। तो कोई भी तरह का fabric आप ले सकते हो, कोई आपके पास वर्क वाला fabric या जैसा भी है। तो बनाने का तरीका तो ये बहुत ही आसान है। ये देखिए यहाँ तक हमने सिलाई लगा दी है, यहाँ से ओपन रखा है, यहीं से हम इसको पलटाएंगे। तो जो एक्स्ट्रा fabric है ना उसको हम कट कर लेंगे। और अगर आपके पास रबड़ शीट नहीं है तो और फोम शीट भी आप इसमें यूज़ कर सकते हो, या राइस बैग, आटा बैग, कुछ भी आप इसमें यूज़ में यूज़ कर सकते हो। तो पिंस को मैं उतार लूँगी। अब हम इसको सीधा कर लेंगे।
तो बीच में क्या हुआ था ना, थोड़ा सा वीडियो बीच में से डिलीट हो गया, तो उसके लिए मैंने एक अलग सी क्लिप बीच में बना के डाली है, तो उससे आपको बिल्कुल आसानी से समझ आ जाएगा। पता नहीं क्या हुआ ना, बीच में से वीडियो मैं बना रही थी लेकिन वो वीडियो बनी नहीं, और फिर मैंने जब देखा ना तो थोड़ा सा मैंने वीडियो क्लिप और थोड़ा सा बना दिया ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। ये देखिए अच्छे से इसके कोने वगैरह अच्छे से हमने ये देखिए निकाल लेने हैं। तो ये हमारा एक सिंगल पीस होगा जिसके साथ हमारा ये क्लच बनेगा। बहुत ही इजी तरीके से हर कोई इसको आसानी से बना सकता है। अब ये देखो जहाँ से ओपन रखा था ना, इसको हमने स्टिच कर लेना है और गोलाई में भी एक सिलाई पूरे हमने इस पर लगा देनी है। अब ये देखिए पूरा गोलाई में भी चारों साइड पे भी ना मैं इसके एक सिलाई लगा लूँगी ताकि कपड़ा अच्छे से अटैच हो जाए, बिल्कुल उठा उठा ना रहे। यहाँ से भी गुलाई गुलाई जो है हमने प्रॉपर तरीके से बनानी है। तो ये आप जैसे आप कहीं जा रहे हो तो अपना इसमें चश्मा वगैरह, फ़ोन वगैरह और भी छोटा छोटा जो पैसे वगैरह आप इसमें रख सकते हो। ये देखो इसके आगे ना वीडियो कटा था, वो यहाँ से ही मैंने सीधी सिलाई लगा दी थी वो वीडियो। तो ये देखिए वो मैं आपको दिखाती हूँ अब कैसे मैंने इसको स्टिच किया था। यहीं से थोड़ा सा वीडियो ना ख़राब हो गया था। तो ये देखिए जैसे मैंने एक रबड़ शीट पे आपको ऐसे बताया था ना रेडी करके, ये देखो ऐसे फोल्ड करते हुए जब मैंने पूरा पीस तैयार कर लिया था ना तो ऐसे ही आया था पूरा। तो ये देखिए मैं आपको बताती हूँ कि कैसे मैंने इसको स्टिच किया था। ये देखिए यहाँ से एक सिलाई लगाई थी यहाँ से और एक यहाँ से, कोई हमने इसको उल्टा सीधा नहीं रखा था, सीधा ही रखा था, बस उल्टा नहीं किया था और ऐसे ही ये पूरा बन गया था। तो बीच में से थोड़ा सा वीडियो कट गया था, इसीलिए मैं मैंने थोड़ा सा आपको समझा दिया। बिल्कुल ऐसे ही सिंपल तरीके से मैंने इस पर सिलाई लगा ली है और जो है ये मैग्नेट बटन मैंने इस पर लगा लिए हैं। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। अब आगे क्या हुआ था ना, वीडियो थोड़ा सा आगे पीछे हो गया था, उसके साथ ही फिर से मैंने थोड़ा सा वीडियो बनाया। तो फिर मैंने इस पे जो ये मैग्नेटिक बटन होते हैं ना, ये देखिए ये मैंने इस पे लगाए थे। तो ये लगा मैग्नेट बटन लगाने के लिए आपने कोई होल कर लेना है यहाँ से, कोई नुकीली चीज़ लेके। तो मैंने एक ट्वीज़र लिया है जो कि इंटरलॉक की मशीन का होता है ना, वो वाला ट्वीज़र मैंने लिया है, प्लकर जिसको बोलते हैं ट्वीज़र, वो लिया है। उसके साथ आपने आ, मैंने छेद कर लिए और ये देखिए ऐसे इसको आ, जो मैग्नेट बटन है वो मैंने इस पर लगा दिए।
अब ऊपर से जो लॉक होता है ना, एक पत्ती सी, ये देखो ऐसे रखते हुए और पेचकस या कैंची की हेल्प से आपने इनको दबा देना है। और ये जो बाहर को नज़र आएगा ना, इस पर हम क्या करेंगे, कोई बटन वगैरह या कोई पैच अगर आपके पास पड़ा हो वो आप लगा सकते हैं। तो ये देखिए ऐसे ही निशान लगा के दूसरी साइड पे, नीचे वाली साइड पे जो दूसरा इसका हिस्सा होता है ना, वो भी मैं इस पर लगा लूँगी। तो पूरा बराबर करके आपने निशान लगा लेना है। ये देखिए ऐसे करके नीचे वाली साइड पे भी मैं इसको लगा के फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा पाउच जो है बन के रेडी हो गया और बहुत ही छोटा सा कपड़ा इसको लगा है। ये देखो अभी दिख रहा है ना। तो ये मेरे पास एक लेस पड़ी है, इसका मैं बीच में से एक जो पैच है वो कट कर लूँगी। ये देखिए अगर आपके पास भी ऐसी कोई लेस वगैरह पड़ी हो ना, तो उनके अगर आप पूरी लेस यूज़ नहीं करना चाहते तो उनके ये देखिए फ्लावर कट करके आप उनको यूज़ में ला सकते हो। तो इसको मैंने पहले fabric ग्लू के साथ चिपका लिया, बाद में मैंने इस पर टांके लगा लिए। तो आपने क्या करना है, टांके भी आप ज़रूर लगा लिया करें अगर आप fabric ग्लू से ऐसा कोई पैच चिपका रहे हो ना, तो अगर एक एक टांका भी लगा लोगे ना तो पक्का मजबूत हो जाएगा, कभी भी ये आपका निकलेगा नहीं। तो ये देखिए कितना प्यारा हमारा ये पाउच बन के रेडी हो गया। इसमें आप अपना मोबाइल वगैरह और भी कोई कार्ड वगैरह जो भी रखना चाहते हो ये देखिए रख सकते हो। और देखने में देखो कितना सुंदर लग रहा है ना। तो बहुत ही छोटा सा कपड़ा इसको लगा है और ये देखिए बहुत ही देखने में भी प्यारा लग रहा है। तो ये मैंने दो बनाए थे, एक देखो मैंने इसका जो है वीडियो मैंने दूसरे चैनल पे डाला है, तो आपको मैं लिंक दे दूँगी। ये भी मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाया है और इसमें रबड़ शीट मैंने डाली है, तो इसको भी आप ज़रूर देखिएगा वीडियो को। तो फ्रेंड्स आपने ज़रूर बताना है कि आपको आज वाला वीडियो कैसा लगा, और अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।